आज हम करेंगे हमारे जो स्केल्स रहते हैं उनको आ, सबसे पहले हम करेंगे six sigma scale. Six sigma scale यानी कि छः सिग्मा के अंदर आपका पूरा स्केल आ जाना चाहिए। इसका मतलब क्या है, आपकी वैल्यू जो है वो minus three sigma to plus three sigma lie करेंगी, तभी तो ये सिक्स बनेंगे ना। Three above the mean and three below the mean, total six sigma. अब जैसे हमें क्वेश्चन दे रखा है, कोई क्वेश्चन उठा लेते हैं हम कि आपको सिग्मा की वैल्यू दे दी टेन एंड मीन यानी एक्स बार दे दिया फिफ्टी। अब इसका स्केल ड्रॉ कीजिए। <coughs> स्केल ड्रॉ करने के लिए क्या करेंगे हम, मीन को सेंटर में लिखेंगे। कितना है मीन? फिफ्टी। अब हमें एक चीज़ क्लियर है, रिकॉर्डिंग ठीक चल रही है, हमें एक चीज़ क्लियर है कि जब मीन से ऊपर जाएंगे तो ऐड करते चलेंगे, नीचे जाएंगे तो माइनस करते चलेंगे। फिफ्टी, इसके बाद फिफ्टी माइनस, सबसे पहले हमें सिग्मा की वैल्यू पुट करनी पड़ेगी। सिक्स इंटू सिग्मा की वैल्यू कितनी है? टेन। टेन के स्केल पे डिवाइड करना है तो यानी कि सिक्स का गैप आएगा। तो fifty minus six, fifty minus two into six, fifty minus three into six, fifty minus four into six, fifty minus five into six. Same as it is ऊपर चलते हुए fifty plus six, fifty plus two into six, fifty plus three into six, fifty plus four into six, fifty plus five into six. ये क्या हो गया? Five above the mean and five below the mean. अब इसको कैलकुलेट करेंगे, ये फिफ्टी सिक्स है, ये सिक्सटी टू, ये सिक्सटी एट, ये सेवेंटी फोर, ये eighty. Same as it is नीचे, ये फोर्टी फोर, ये थर्टी एट, ये थर्टी टू, ये ट्वेंटी सिक्स, ये ट्वेंटी। अब हमारे पास ये स्केल बन के आ गया, ये सिक्स सिग्मा स्केल है। अब इसको क्रॉस चेक कैसे करेंगे कि हमारा स्केल सही बना है या नहीं बना। हमारे पास सिग्मा की वैल्यू कितनी है? टेन। ये हमारा क्या होता है? एनपीसी। ये क्या हमारा मीन पचास, ये वन, ये टू, ये थ्री, ये वन, ये टू, ये थ्री, ये माइनस थ्री सिग्मा, ये प्लस थ्री सिग्मा। यही है ना सिक्स सिग्मा स्केल, यहां से यहां तक सिक्स सिग्मा। अब ये स्केल बना हमारा। हमें क्या चेक करना है कि माइनस थ्री माइनस थ्री सिग्मा के ऊपर वैल्यू क्या आ रही है। तो हम कैसे चेक करते हैं, 50 माइनस इस तरफ का चेक करना है तो 3 इंटू सिग्मा की वैल्यू कितनी है, 10, यानी कि 20। हमारी जो लिस्ट वैल्यू है वो 20 होनी चाहिए। क्या हमारी लिस्ट वैल्यू 20 है? यस, बिल्कुल 20 है। अब हम चेक कर सकते हैं प्लस थ्री के लिए, 50 plus three into sigma, sigma की वैल्यू क्या है, वही 10, 50 प्लस 30 that is 80, यानी हमारी अपर मोस्ट वैल्यू कितनी होनी चाहिए, 80। तो इसका मतलब क्या है, हमारा स्केल सही बना है, बीच में ये गैप भी सेम होना चाहिए। ये हमारा किसका एग्जाम्पल है, 6 सिग्मा स्केल का। सबसे पहले क्या करना है आपको, सबसे पहले हमें गैप निकालना है कि हमारी गैप वैल्यू क्या आएगी। गैप वैल्यू कैसे निकलती है, 6 sigma scale by 10। 6 sigma की वैल्यू हमें गिवन होगी कोई ना कोई, जैसे 10 गिवन थी तो 10 डिवाइडेड बाय 10, इससे इससे कट कर देंगे, जो 6 वैल्यू आई इसको ऊपर जाएँगे तो ऐड करते चलेंगे, नीचे जाएँगे तो माइनस करते चलेंगे। 5 below the mean, 5 above the mean. और इसको क्रॉस चेक करने के लिए, क्योंकि लिस्ट वैल्यू क्या है हमारी 3 सिग्मा और वहाँ पे क्या है प्लस 3 सिग्मा, तो लिस्ट और अपर मोस्ट वैल्यू को मैच कर लेंगे। अगर वो सही आ रहा तो आपका स्केल सही बन जाएगा। ये क्या आपका, ये है आपका 6 सिग्मा स्केल। इसके बाद नेक्स्ट हम देखते हैं Hull scale. Hull scale में और इसमें क्या फर्क है, इसको 7 सिग्मा स्केल भी कहा जाता है। इसके अंदर क्या होगा, इसके अंदर आपको 3.5 sigma below the mean and 3.5 sigma above the mean जाना पड़ेगा। तो इसके अंदर आपको minus three point five sigma to three point five sigma, यानी कि टोटल कितना बन गया, 7 सिग्मा स्केल। अब इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं। मान लेते हैं हमें मीन दे रखा है 100 और सिग्मा की वैल्यू दे रखी है, आ, कितनी माने हम, हम्म, 10 मान लेते हैं, 10 हमें सिग्मा की वैल्यू दे रखी है। तो सबसे पहले क्या काम है अपना, गैप वैल्यू निकालना। गैप वैल्यू कैसे निकलेगी, 7 सिग्मा डिवाइड बाय 10, क्योंकि 10 के स्केल पे बनाना है। तो 7 इंटू टेन बाय टेन, यानी 7 का गैप चलेगा अब हमारा। तो सबसे पहले मीन को क्या करेंगे, मीन को सेंटर में रखेंगे, इससे नीचे जाएँगे माइनस करते जाएँगे, ऊपर जाएँगे प्लस करते जाएँगे। 100 minus seven hundred minus two into seven, three into seven, four into seven, five into seven.
ये कितना आ गया? Hundred minus as it is ऊपर, इसको हटा देते हैं, hundred plus seven, hundred plus two into seven, hundred plus three into seven, hundred plus four into seven, hundred plus five into seven. अब इसको लिखते हैं, ये हंड्रेड, ये नाइन्टी थ्री, ये एटी सिक्स, ये सेवेंटी नाइन, ये सेवेंटी थ्री, सेवेंटी थ्री आएगा ना, और ये पैंतीस, सिक्सटी फाइव, ये सेवेंटी टू आएगा यहाँ पे। ऐसे ही ऊपर जाएंगे, ये हंड्रेड एंड सेवन, ये ये हमारा स्केल बन के आ गया। अब इसको भी क्रॉस चेक करने का क्या तरीका है, हमें ये पता है कि हमारी वैल्यूज जो हैं वो सेवन सिग्मा स्केल पर के बीच में आई हैं, यानी कि जो लिस्ट है वो माइनस थ्री पॉइंट सिग्मा है और जो अपर मोस्ट है वो प्लस थ्री पॉइंट फाइव सिग्मा है। क्या हमारा स्केल सही बना है, इसको चेक करेंगे हम। हमारा मीन कितना है, hundred plus three point five into sigma की वैल्यू कितनी है, टेन, हंड्रेड प्लस थर्टी फाइव यानी कि वन थर्टी फाइव। हमारी जो अपर मोस्ट वैल्यू है वो क्या होनी चाहिए, वन थर्टी फाइव। क्या ये सही है? हाँ सही है। अब लिस्ट वैल्यू को मैच कर लेंगे, hundred minus three point five into ten, hundred minus thirty five is equal to sixty five. हमारी जो लिस्ट वैल्यू है वो भी सिक्सटी फाइव आ रही है। तो ये हमारा क्या है, ये हमारा Hull scale है। ये क्या करता है, माइनस थ्री पॉइंट फाइव से प्लस थ्री पॉइंट फाइव तक लाई करता है, सिग्मा, सिग्मा। तो ये क्या हो गया, seven sigma scale and Hull scale. Clear. इसके बाद अब है हमारा T- scale. T- scale मैंने आपको करवाया था उस दिन। T- scale में क्या है, T- scale टेन सिग्मा पे बनता है। T- scale किस पे बनता है, टेन सिग्मा पे। जैसे वो कहाँ जा रहा था, सिक्स सिग्मा स्केल जा रहा था सिक्स सिग्मा पे, Hull scale जा रहा था सेवन सिग्मा पे, ये जाता है टेन सिग्मा पे। अब इसके अंदर मल्टीप्लाई नहीं करना होता, इसमें क्या है, ten into sigma, sigma value मान लीजिए दस है तो डिवाइडेड बाय टेन, टेन स्केल पे बनाना है, टेन से टेन गया तो टेन का ही गैप रहेगा, यानी कि जो हमारा सिग्मा है वही हमारा क्या रहेगा, इसमें गैप वैल्यू रहेगी, क्योंकि टेन से तो टेन कट ही जाना है नीचे जब हम स्केल बनाएंगे, तो सिग्मा को ही लेके चलेंगे। एग्जाम्पल हंड्रेड मीन दे रखा है, सिग्मा दे दिया टेन, तो हमें निकालने की ज़रूरत नहीं है। अगर हम निकालेंगे तब भी टेन इंटू सिग्मा की वैल्यू कितनी है, टेन डिवाइडेड बाई टेन, ये टेन ही आएगा, यानी कि जो सिग्मा की वैल्यू है वही हम यूज़ कर लेंगे। इसका स्केल भी एज it is बनेगा, सौ माइनस दस, सौ माइनस दस गुणा दो, दस गुणा तीन एज it is. तो यह क्या बनेगा, सौ, नब्बे, अस्सी, सत्तर, साठ, पचास, ऐसे ही एक सौ दस, एक सौ बीस, एक सौ तीस, एक सौ चालीस, एक सौ पचास। ये हमारा क्या है, ये हमारा है T- scale. बस ऐसे करना, इतनी सी बात है। जो आपको वैल्यू दे रखी है, 6 सिग्मा स्केल दे रखा है तो सिग्मा की वैल्यू पुट कर दो, 7 सिग्मा दे रखा है तो सिग्मा, सिग्मा की वैल्यू पुट कर 10 से डिवाइड, इसको भी 10 से डिवाइड। इसमें T- scale में 10 सिग्मा होता है, 10 सिग्मा बाई 10, 10 से 10 गया, जो सिग्मा की वैल्यू आई उसी को ऐसे चला दो, बस बन गया आपका स्केल। स्केल में इतना ही है, और बाकी कोई प्रॉब्लम हो तो पूछ लेना, ठीक है। क्लियर करते हैं इसको, रिकॉर्डिंग ठीक है।